दोस्तों, गले के इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेनी होगी पेपर फोम। ये जो पेपर फोम दोस्तों है मेरे पास, इसकी जो टोटल लंबाई वो है पंद्रह इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है नौ इंच। अब जितनी लंबाई और चौड़ाई इस पेपर फोम की है उतना ही बड़ा आपको एक कपड़ा लेना है। इस कपड़े के ऊपर इसको आपने इस प्रकार से रखते हुए इसके ऊपर अच्छी तरह से प्रेस कर लेनी है ताकि इसके साथ ये चिपक जाए। तो दोस्तों, प्रेस के साथ इसको अच्छी तरह से चिपकाने के बाद जब ये आपका चिपक जाता है अच्छी तरह से पेपर फोम कपड़े के साथ, अब इसको आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है। ये देखिए, बिल्कुल इस प्रकार से सेंटर से पकड़ते हुए, ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर लें। अब आपको उठाना है एक स्केल और यहाँ से देखिए नीचे से बिल्कुल सीधा है ना ये, यहाँ से आपको डेढ़ इंच की दूरी रखनी है। ठीक है, डेढ़ इंच की दूरी रखने के बाद इसको आपने इस प्रकार से निशान लगाना है एक, और यहाँ से इसकी कर लेनी है कटिंग। अब इसकी कटिंग करने के बाद दोस्तों ये जो इसका सेंटर है ना, ये वाला आपको सेंटर दिख रहा होगा, इसके बिल्कुल सेंटर में आपको चौक से इस प्रकार से निशान लगा लेना है बिल्कुल सीधा। अब इस निशान को लगाने के बाद यहाँ से आपको देखिए एक इंच की दूरी रखनी है, एक भी रख सकते हो आप, डेढ़ भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। फिलहाल चलो मैं इसकी डेढ़ इंच की दूरी रख लेता हूँ। डेढ़ इंच यहाँ से, डेढ़ इंच यहाँ से और डेढ़ इंच यहाँ से, और इस प्रकार से इसको आपने एक लाइन ड्रॉ करनी है इसी तरह से देखें। ठीक है, ये एक लाइन ड्रॉ हो चुकी है। दोबारा फिर आप डेढ़ इंच पे एक निशान लगाएं, डेढ़ इंच इधर से और डेढ़ इंच इधर से। इसी प्रकार से दोस्तों डेढ़ डेढ़ इंच की दूरी पर आपको सारी की सारी लाइनें ड्रॉ कर लेनी है। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए सारे के सारे जो लाइन्स हैं मैंने ड्रॉ कर ली हैं। अब इन्हीं लाइन के ऊपर आपको लगानी है अपनी पसंद की लेस। फिलहाल दोस्तों ये देखिए मेरे पास एक लेस है और आप अपनी कोई भी चॉइस की लेस लगा सकते हो। केवल एक सिलाई में ये लेस लग जाएगी। आपको स्टार्टिंग करनी है नीचे से, ये देखिए इसी लाइन के ऊपर लेस को रखते हुए, ये देखिए जब आप यहाँ पहुँच जाओ तो इस लेस को आप ऐसे घुमा लो, बहुत आसानी से ये फोल्ड हो जाती है। एक लेस लग चुकी है, यहाँ से इसको कट कर दो। अब इसी प्रकार से दूसरी लाइन पर आते हैं। इसी प्रकार से आपको जितनी भी ये जो लाइन में ड्रॉ कर रखी है सब पर ये लेस को लगा लेना है। तो दोस्तों सभी की सभी लेसेस मैंने इस प्रकार से लगा ली हैं। लेसेस को लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, ये देखिए आपको उल्टी तरफ इसको रखना है और बिल्कुल सेंटर में एक चौक से ये निशान लगा देना है। अब इस निशान को लगाने के बाद इसे आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है, क्योंकि अब इसमें हम करेंगे गले की मार्किंग। तो गले की मार्किंग करने के लिए क्या करना है आपको, यहाँ से जितना भी बड़ा आप गला रखना चाहो रख सकते हो। जनरली जो गला होता है ढाई, पौने तीन या फिर तीन इंच के करीब होता है। तो दोस्तों यहाँ से जो गले की चौड़ाई रखूँगा मैं, वो रखूँगा मैं पौने तीन इंच। ये देखिए पौने तीन पे सीधा एक निशान लगाना है। इस निशान को बिल्कुल सीधा इस प्रकार से लेके जाएंगे। रही बात गले की लंबाई की, गले की लंबाई भी हर किसी की चॉइस होती है। कोई साढ़े छः इंच का गला पहनता है, कोई सात इंच का, तो कोई साढ़े सात इंच का। तो दोस्तों यहाँ पे जो गला है वो रखूँगा मैं साढ़े सात इंच। ये देखिए ये बिल्कुल आपको एक सांचा बना लेना है। अब इस सांचे को जो मैंने बनाया है तो इसको भी आपको जो भी आप शेप देना चाहो अपनी चॉइस की कोई भी शेप दे सकते हो। जैसे कि इसमें जो शेप मैं देने जा रहा हूँ दोस्तों, ये देखिए इस प्रकार से हल्का से इधर से आपको एक निशान लगाना है इस तरह से, और यहाँ पर आपको हल्की सी इस प्रकार से गोलाई कर देनी है। देखिए आप चाहे चौकोर भी गला रख सकते हो, आप चाहे इसमें पंचकुटा गला भी रख सकते हो। ये देखिए इस प्रकार से जो मैंने मार्किंग करी है, अब सेम ये जो मार्किंग आपकी इस तरफ भी आ जाएगी, आपको इसे इस प्रकार से पलटना है और यहाँ पर आपको इस प्रकार से थप्पी लगानी है। थप्पी लगाने के बाद दोस्तों ये देखिए ये जो मार्किंग आपकी इस तरफ भी उभर कर आ गई है, इसको थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं। तो ये हमार हो गई हमारी गले की मार्किंग। अब दोस्तों ये जो गले की मैंने मार्किंग करी है, अब इस मार्किंग के अकॉर्डिंग ही मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसको गले को बनाना है। गले की मार्किंग करने के बाद दोस्तों कुर्ती का जो फ्रंट वाला पार्ट है इसको हमने इस प्रकार से रखा है, इसको आपने उल्टा रखना है। हालांकि इसमें उल्टे सीधे का पता नहीं लगेगा क्योंकि प्लेन है, आपको हमेशा उल्टे ही तरफ रखना है। और ये देखिए इसको उल्टा रखने के बाद इसको इसके ऊपर इस प्रकार से रख देना है, क्योंकि जो गला है ये पलट के बाहर की तरफ आएगा। इसको बिल्कुल इस प्रकार से रखते हुए बिल्कुल सेंटर में नाप तोल के एकदम इसको सेट करते हुए अब ये जो मैंने निशान लगाए इसी निशान के ऊपर आपको सिलाई लगानी है। तो आइए चलते हैं मशीन पर। तो दोस्तों इस सिलाई को लगाने के बाद अब इस सारे कपड़े को आपने इतना कट कर लेना है, सिर्फ आधा इंच का ही आपको मार्जिन रखना है। अब दोस्तों ये देखिए ये जो गला है ना आपका, इस प्रकार से इसको आप पलटेंगे, इधर से इसके जो कॉर्नर्स हैं ये वाले, ये जो कॉर्नर्स हैं आपके, ये आपको कैंची की मदद से निकाल लेने हैं इस तरह से देखें। और गला आपका इस प्रकार से बाहर की तरफ पलट कर आ जाएगा इस प्रकार से देखें। अब इस सारे के सारे कपड़े को अपने अंदर की तरफ करते हुए यहाँ पर लगानी है किनारे की सिलाई। तो दोस्तों आगे के गले पे इस प्रकार से सिलाई लगाने के बाद अब ये जो उठा हुआ कपड़ा ना ये वाला, इसके ऊपर आपको एक सिलाई लगानी है। ये देखिए इसको फोल्ड नहीं करना, ऐसे कैसे सिलाई आपको सिलाई लगा लेनी है। देखें दोस्तों अब इस सिलाई को लगाने के बाद अब आपको एक लेस और लेनी है। ये देखिए जो भी कंट्रास्ट की लेस आप लेना चाहो ले सकते हो, क्योंकि इसके साथ दोस्तों जो पैंट मैं बना रहा हूँ वो है रेड कलर की। तो ये एक मैंने लेस ली है जिसमें रेड और गोल्डन दोनों का कॉम्बिनेशन है। इस लेस को आपने इसके ऊपर रखना है इस प्रकार से और यहाँ से आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए अब इस लेस को यहाँ से आपने इस प्रकार से पकड़ते हुए ऐसे फोल्ड करना है। यहाँ पर भी आपको एक ट्रायंगल बनाना है लेस का इस प्रकार से फोल्ड करते हुए।
तो दोस्तों ये एक सिलाई लगाने के बाद अब ये जो इधर से उठा हुआ हिस्सा है ना लेस का, यहाँ पर भी आप एक सिलाई लगा सकते हो इस प्रकार से। तो दोस्तों गले का डिज़ाइन तो बन चुका है। अब इसमें ये जो खालीपन है यहाँ पर भी आप इस प्रकार से देखिए अपनी चॉइस के बटन, मोती, स्टोन कुछ भी आप लगा सकते हो। ये देखिए बीच बीच में आप इस प्रकार से लगाएंगे तो गले का जो लुक है और भी अच्छा बन जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की जो वीडियो है वो कंप्लीट होती है, जिसमें मैंने आपको गले का एक बहुत ही आसान सा डिज़ाइन सिखाया है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.